एलाना बादुप चुनाव का प्रणाम आ चुका है चाहे भाजपा नहीं जीती है लेकिन उसे बड़ी ख़वर है कि कॉंग्रेस वहाँ बुरी तरह हारी है कॉंग्रेस का असंतोष कहें कॉंग्रेस की फूट कहें साब दिखाई दे रही है क्योंकि यह चुनाव महट करते हैं नंबर दो हासिल किया विरोध बहुत जादा था किसानों का विरोध बिता लेकिन इसके बावजूद कारीकरताओं ने भाजपाने जो लड़ाई लड़ी संक्ठन के साथ मेहनत की और उसका प्रणाम है कि हार चाहे हुए लेकिन पहले से लीड मार्जन कम हुआ है नैप सिंग सैनी हमारे साथ है सांसादे कुछ के तरह सरा आप भी सिर्सा में गए परचार भी किया आपने तो आप पहले से दावाता जीत जाएंगे लेकिन जीते नहीं लेकिन बड़ा अच्छा हमाँ प्रमोंस ना क्या कहीं देखिए मैं सबसे पहले तो भारतिया जनता पार्टी के सभी कारेकरताओं को और वहां से हमारे जो लोग प्रिया परत्यासी थे गोविंद कांडा जी उनको मैं बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहूंगा क्योंकि बड़ी मजबूती से जिस परकार की प्रस्थितियें कॉंग्रेस पार्टी ने और जिस परकार की प् काम किया भारतिया जनता पार्टी रुकी नहीं भारतिया जनता पार्टी ने 30% वोट 2019 के विदान सभा चुनाव में लिया और जब उप चुनावाता है एलनाबाद का 2021 का उसमें 40% वोट लेने का काम हमारे कारेकरताओं ने और हमारे वहां के नेताओं ने और आदनिया मनो अफरलाल जी के नेतरीताओं के अंदर जो सरकार चली है उस सरकार ने 40% वोट महा लेने का काम किया है मैं से भी कारे करता हूं का रादरनिय मुख्यमंत्री जी का और उनकी पुरी टीम का मैं धन्यवाद करना चाहूंगा क्योंकि कई बार ये लोगतंतर है लोगतंतर के अंद को 11,000 वोटों का लीड मार जन था आज वो घट करके 6,000 हो गया कहां जिस मुद्दे के उपर अबया सिंग चोटाडा ने त्याग पत्तर दिया था वो कोई मैने नहीं रखता लोगों ने किसानों ने उसको नकारा है उस बात को नकारा है जो कॉंग्रेस पार्टी ने एक ल इनलो ने जो लोगों के अंदर भ्रहम की स्थिती पैदा की थी उस सारे विश्य को जनता ने इनलाबाद की जनता ने उसको नकार दिया ये सिस्सा पूरा का पूरा सामने आ गया क्योंकि वहां पर जिस परकार से गुर्णाम सिंग चुड़नी तो बोलता है जाकर के भी वह सायत की बात को वहां की लोगों ने सुना है और ना ही गुर्णाम चुड़नी की बात को लोगों ने सुना है क्योंकि कॉंग्रस की तो जो पिछले वार में बोटे थी उससे भी स्थिती खराब कॉंग्रस पार्टी की हुई है उसके अंदर क्योंकि कॉंग्रस पार्टी की फूट तो हई आपस में परन्तू किंग्रो ने जिस परकार से देस के अंदर लूट पार्ट मचाई थी देस के अंदर जो भरस्टाचार कंग्रोस पार्टी ने किया था उसका प्रेणाम है कि लोगों का विश्वास कंग्रोस पार्टी से उठ चुका है और भारतिया जनता पार्टी के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ा है 2019 से लेकर के जो मनोहर लाल जी ने सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास लेकर के जो हर्याणा ह एक हर्याण वी अगों करके काम किया है उसके अंदर हर्याणा पर्देश की जन्ता के अंदर मनहुर्लाल जी की सरकार के प्रतिः ये प्रतिः लोगों का विश्वास बढ़ा है उसका प्रिणाम है कि 2021 के अप्चुनावात आता है और उस बात को वहां की जनता ने, वहां के किसानों ने नकार दिया अबजित वाला ने आज कहा है जितने के बात जो ये आज मैं था जो उसमें कॉंग्रिस ने बीजेपी को सपोर्ट किया कॉंग्रिस बीजेपी ने एक ठाटा चुना रड़ा मेरे खिलाब ऐसा और अब जीतने हैं इमाद उन्हों लेगा नहीं देखिए अब तो वो कुछ भी कहेगा क्योंकि उसने देखने चाहिए कॉंग्रस और इनलो आप लोग देखिए जो सिंक्त किसान मोर्चा है सिंक्त किसान मोर्चा एक वेक्ति तो जाता है गुर्णाम सिंग चुड़ूनी कॉंग्रस को जता हो और भारतिया जनता पार्टी के कारे करता हो के सामने एक बड़ा चैलेंज और वो चैलेंज ये कि वो गाओं के अंदर घुसने नहीं देते थे किस परकार से लोगों के अंदर एक ब्रहम की स्थिती पैदा करने का काम वो कॉंग्रस ने और इनलो ने किया है राकेश टिकायत आता है वो बोलता है कि आप इसको इसका दवारा जो इन्होंने कुर्बानी दिया उसकुर्बानी को दवारा उसको ज़्यादा बोटों से देने का काम करें परन्तु राकेश टिकायत साथ भी वहाँ गे गुर्णाम चुडूनी वहाँ गया कॉंग्रस की तो वो जमानत जबत कराया जाकर के और जो अबया चोटाला है अबया चोटाले के उपर मैं ये बात कहूंगा इनलों के उपर कई बार विक्ती जीत जाता है अगर उसकी जमानत जबतोती है तो वो जीत जाता है जमानत जबतोने के बाद भी जीत जाता है लोग तंतर है क्योंकि जिसकी वोटे जाद होती है उसको चुना जाता है इस लोग तंतर के अंदर परंतो भारतिया जनता पार्टी ने इस चुनाव के अंदर गेन किया है विप्रीत प्रसितियों के अंदर मैं सभी कारे करता हूं को आदरिया मुख्यमंत्री जी को इसकी मैं बहुत बहुत बदाई देना चाहूंगा कि उन्हो यह है कि आज भारतिया जनता पार्टी दस परसेंट जादा वोट ले करके वो उच उसको पर बड़ा क्या गरंटी है कि अब चुटला दोबरा इस्तिति वही है ना किसान अदोलन खत्म हो है ना किर्शी बिल वापिस हो में है तो दोबरा फिर चुनावत नहीं हो जाएंगे अब इस तरह पहले जो इस्तिफाद यह दोष्टी थी आज बंद्राव कुछ नहीं आगया आद देखी वो तो क्योंकि अबे चुटला साहब ने इस बात को देखना चाहिए क्योंकि जो मुद्दों के उपर जिन मुद्दों को लेकर के अबे चुटला ने स्थीपा दिया जनता ने उसको नकार दिया और लोगों ने उसकी बात को कोई महतब नहीं दिया स्वाएं वहाँ पर जो बड़े किसान संगठन के लोग थे वो वहाँ जाकर के उन्होंने परचार किया रहलिये की वहाँ जाकर के भारतिया जनता पार्टी के कारेकरता को तो गाउं में किया और उसका प्रिणाम है कि भारतिया जनता पार्टी ने इन मातर धाई वर्सों के अंदर दस परसेंट का वोट का गेंगी दस परसेंट वोट बने चाली परसेंट पे पहुंच गए कि अब निकाय चुनाव और पंच्याव चुनाव जल्दी होने ची कैश कर सकते हैं ज क्योंकि चुनाव पहले भी ओने अरगे भी जल्दी हैं। जो हमने देखा है हमारे तो सामने है यहाँ पर क्योंकि मनोहरलाल जी ने जो काम किये है मनोहरलाल जी के कामों के उपर एलनाबाद की जनता ने महुर लगाई है हमें 10% जादा वोट देने का काम वहाँ की जनता ने किया है क्योंकि परिणाम है और उस परिणाम को से विकार करना चाहिए और मैं क्योंकि इलनाबाद के अंदर काफी लंबे समय तक रहा हूँ मैं इलनाबाद की जनता का भी मैं अपनी तरफ से धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस सोच लोकतंतर के अंदर अपना खुल करके मत दिया है और क्योंकि कई बार प्रस्थितियां बनती हैं प्रस्थितियां मैंने कहा है कि कई बार ऐसी स्थिति होती है लोकतंतर के अंदर की व्यक्ति की जमान तजबत हो जाती है और जीत जाता है और यही सिटी इनलो क्यों ही है अब जीत करना है तो इनलो का अब चोटाडा का और कॉंग्रस का जनता ना तो कॉंग्रस को माफ कर रही है कॉंग्रस का ती जमानत जब्त कर रही है प्रन्तु इसको भी सबक्स काने का काम जनता ने कि लिए बनी साफ सी बात है जो नैप सिंग सैनी का कहना है उनका साफ कहना है कि भाजपा हार कर जीती है और इनेलो जीत कर भी हरी है भाजपा का तरकी है कि उनकी परसेंटेज बड़ी है और इनेलो को जीत कर हारने का तरक ये दिया जा रहा है कि उनका जो विनिंग मार्जन कम हुआ ह किसान अंदोलन के मुद्दे पर जनता भैकने वाली नहीं है और जनता को भैकाने की साजिश रिची गई थी उसका एलानाबाद की जनता ने करारा जवाब दिया है